आज हम घुलबरगा के माने हजरत शेख ताजोदिन बाबा जुनेदी का चालिव से के लिए मैय और हमारे सिनियर लेडर केमेलशी साब सुषिनमोशी साब और हमारे साथी आये हैं और हहां का माहौल सारी हिंदूस्तान के लोग हां पे जुड़े हुए हैं बोग अच्छा प्रोग्राम रहा हम आज सहाब को याद किये हैं और उनके सहाय में भी हम आज रहना है जो मारगर दर्शन दिये आज वो ज चलना चाहिए कोई उनका उसुनला चाहिए उनका उनके जो आक्रि जर्नि में हर क्रूम का लोग आये हैं कम से क्लग कुम कम 2,5 Πरिट है और मैं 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 नसीब नहीं वो पूरे हां पर आकर उनके आखरी जन में जुड़े हैं, हम चाहते हैं गुलबरगा में शांती रहे, अमन रहे, हर लोग खुछी रहे, भाई चारा रहे, कोई किसी का नजर न लगे गुलबरगा ये मात रहे हैं, असरत शेक जुनीदी साहब, उनका जो 40 वा दिन आज हम मन रहे हैं, मैं समझता हूँ, एक अच्छा मौका था, जो हमको मिला है, और इस कारिक्टरम में हम भी, मैं और इंपी साहब शामिल हो गए हैं, उनका जो हर मजब के लोगों के जबान से ये सुने ही देता, कि वो बहुत बड़े आत्मीते, अपना आशिरवाद, अपना योग हर किसी को दिये है, और उनके आशिरवाद से, उनके जो नक्षब कदम पे हम सबी लोग चले, ताकि उनके आत्मा को शांती मिले, साती साथ, उनके जो मुरीद है हर जगा, हर जगा जो देश वर में सब जगा है, मैं अभी अभी सुन रहा था, कि आज यहां है, कुछ दिनो बाद हैदराबाद में हैं, उसके बाद में बेंगलोर में हैं, यह सिर्फ यह बताता है, कि उनके मुरीद देश के सभी जगापे, भारत के सभी जगापे से वो उनके मुरीद आते हैं, मैं समझता हूं, उनके आत्मा को शांती मिले, और उनके जो तत्व है, उनके जो नीत नियम है वो हम सभी लोग आगे हम पानन करें और इस देश की भलाई मैं समझता हूं सभी की भलाई उसी में है धन्यवार